नाक में खून आना, नकसीर आना, नोज ब्लीडिंग आना दोस्तों पात करेंगे आज इस टोपिक पे क्योंकि गर्मी में ये बहुत मैतपून है कहीं न कहीं आपने भी देखा होगा लाइफ में ब्लड का आना, ब्लड का दिखना, ब्लड का निकलना इससे उपर कोई इमर्जेंसी नहीं होती नाक से ब्लड का आना, वो आपको देखा होगा हर एज में आता रहता है ये बहुत एक इमर्जेंसी है सबसे पहले तो हमें जानना है कि वो क्या कारण है जिससे नोज के अंदर unnecessary accidentally bleeding आने लग जाती है दोस्तो सबसे जो महतोपूर्ण कारण है दो कारण हमें निकल के आते हैं नोज bleeding के नमबर वन ट्रॉमा जाने अंजानी के अंदर कोई भी ट्रॉमा नोज के अंदर हो जाता है कोई accident हो जाता है fall from height हो जाता है चोटे बच्चे पलंग से गिर जाते है या नाक के अंदर कोई foreign body से pencil या pen से भी कई बार काई accidentally trauma हो जाता है तो एक तो क्या है nose bleeding का ये भी कारण होता है इसके अलावा दोस्तों बहुत बार क्या है जो बच्चे है वो क्या है कि नाक के अंदर बार-बार उंगली देते हैं कोई खरूंट होता है उसके कारण भी nose के अंदर bleeding होती है यास नमबर दो दोस्तों दूसरा जो पहलो होता है वो अगर जो nose के अंदर आपका bleeding होता है उसमें यह देखा जाता है कि what is the edge profile of the patient अगर patient adult है तो दोस्तों जो 99% मैं आपको बता देता हूँ जो region है bleeding का वो होता है uncontrolled hypertension uncontrolled blood pressure अब आप कहेंगे दोस्तों मैं तो continue blood की गोली खा रहा हूं blood pressure की गोली खा रहा हूं दोस्तों होता क्या है कि कई बार एक गोली आज से डॉक्टर ने 5 साल पहले हमारी चालू की थी और 5 साल से वो गोली हम खाये जा रहे हैं हमने कभी blood pressure हमारा measure नहीं करा है कई बार क्या होता है situation कि वो जो blood pressure की गोली खा रहा है हम वो आज हो सकता है अपने कामियाब नहीं हो उससे blood pressure हमारा control नहीं हो रहा होगा हो सकता है दोस्तों कि जो BP की गोली आपने खा रहे थे पिछले 2 मैने से बंद कर दी क्यूंकि आपको लग रहा है मेरा blood pressure अब नहीं रहता है जो BP की करण control था वो ऐसा shoot up कर जाता है दोस्तों एक तीसरी condition और होती है मैं आपको बता देता हूँ आपकी गोली से आपका BP control भी है लेकिन problem क्या है दोस्तों हम जो Indian patients है mostly लोग जो है we need the highly spicy food हम बहुत ज़्यादा salt लेते हैं पांच ग्राम से ज़्यादा अगर salt अगर कोई लेता है देट मिन्स कि जो नॉर्मल जिस patient को या आदत है कि मेरे को सबजी में नमक और डालना है दोस्तों बहुत बार कहा है गोली खाने के बाद भी उस नमक की आतिया मात्रा के कारण क्या है blood pressure control नहीं आता देट इस ता रिजन ओफ नॉर्म ब्लीडिंग चो था दोस्तों जो नॉर्म ब्लीडिंग का जो कारण होता है वो होता है दोस्तों कि कई बार क्या होता है कि जो हमारे blood के अंदर जो हमारा clotting बनाने का system है उसमें कोई defect होता है कई बार क्या होता है हेमोफीलिया है वोन ब्लीडियेज होती है अट्यदिक अलकोहल के कारण क्या है स्मॉकिंग के कारण क्या है जो हमारा liver है दोस्तों liver के अंदर जो हमारे enzymes बनते हैं जो clotting factors जो बनते हैं वो कम हो जाते हैं उसके कारण भी हमारी bleeding होती है तो दोस्तो ये वो महतोपूर्ण कारण है जिससे हमें bleeding होती है दोस्तो अग्ला हमारा वीडियो होगा उसमें हम जानेंगे कि अगर नाक से bleeding होगी तो हमें क्या करना चाहिए तो देखना ना बुले कैसे how you manage your nose bleeding दोस्तो थेंक यू